जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका BA Semester Wala में। दोस्तों आज की क्लास बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है BA 1st semester के बच्चों के लिए, क्योंकि आज के इस क्लास में आप देखने वाले हैं BA 1st semester hindi kavya का क्वेश्चन पेपर। ठीक है, ये क्वेश्चन पेपर 2023-24 का है। आप भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, उत्तर प्रदेश के किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, यदि आपका पेपर मेजर में हो चाहे माइनर में हो, आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं। ठीक है, देखिए आप लोग जो ग्रेजुएशन में जो बच्चे, अ, ये एडमिशन लिए हैं, पहली बार एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, सोच रहे होंगे कि सर हमारा किस तरह से क्वेश्चन पेपर आएगा। लिखित ज़्यादातर आपके इस बार, ठीक है, जो आपके फर्स्ट सेमेस्टर है, थर्ड सेमेस्टर है और फिफ्थ सेमेस्टर है, इसका अब लिखित एग्जाम होने वाला है। ठीक है, तो ध्यान देंगे आपके लिखित क्वेश्चन पेपर किस तरह से पूछे जाएंगे आप देखने वाले हैं। तो दोस्तों प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देंगे, बिल्कुल इसी तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पेपर आएगा। ठीक है, चले ध्यान से देखेंगे, BA 1st semester है, 2023-24 का क्वेश्चन पेपर है। यह जो क्वेश्चन पेपर है 2024, 2025, 2026 के लिए भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है hindi kavya का। ठीक है, चले बिल्कुल इसी तरह से आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। ठीक है, ध्यान रखेंगे। चले इसमें 2 घंटे का आपको समय दिया जाता है लिखने के लिए, और किसी किसी कॉलेज में आपको 3 घंटे का समय दिया जाएगा लिखने के लिए। अलग-अलग विश्वविद्यालय में अलग-अलग रूल्स होते हैं दोस्तों, ठीक है, ध्यान रखेंगे। लेकिन जो आपका मैक्सिमम मार्क्स है 75, ये सारे कॉलेज में सेम रहता है। ठीक है, ये भी बात ध्यान रखेंगे। देखिए आपके जो क्वेश्चंस होते हैं दोस्तों वो 3 खंडों में पूछे जाते हैं, खंड अ, खंड ब और खंड स। ठीक है, और किसी किसी कॉलेज में केवल 2 खंड में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, खंड अ और खंड ब। यदि खंड अ, खंड ब और खंड स रहेगा तो अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं। और खंड अ, खंड ब में पूछेगा तो लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, ये भी बात आप ध्यान रखेंगे, अलग-अलग यूनिवर्सिटी में अलग-अलग नियम होते हैं। ठीक है, तो खंड अ में जो आपके निर्देश दिए रहते हैं, अगर इसे आप नहीं पढ़ेंगे तो बहुत भारी गलती करेंगे। तो दोस्तों जब भी एग्जाम हॉल में बैठें आप क्वेश्चन पेपर को एक बार जरूर रीड करें जो यहाँ पर निर्देश दिए रहते हैं। ठीक है, चलें खंड अ में आपके इसी तरह से पूछे जाएंगे। इस खंड में मात्र एक प्रश्न है जिसके कुल 10 भाग हैं। ठीक है, प्रत्येक का उत्तर देना है, सभी 3 अंकों के हैं, प्रत्येक का उत्तर अधिकतम 50 शब्दों में देना है। ठीक है, यानी इसमें 10 प्रश्न दिए गए हैं, दसों के उत्तर आपको देना है। ठीक है, और 10 यानी 30 नंबर आपको मिलेगा। ठीक है, ध्यान रखेंगे, 10 क्वेश्चन है, 3-3 नंबर का आपको लिखना है, 30 नंबर आपको मिलेगा। अच्छा, क्वेश्चन बिल्कुल इसी तरह से पूछे जाते हैं। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो हर साल रिपीट होते हैं, जैसे आपका कक्षा 10 और कक्षा 12 में होते हैं कि कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं हर साल रिपीट होते हैं। उसी तरह से आपके ग्रेजुएशन में भी होता है दोस्तों।
कुछ टॉपिक और कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो हर साल आते हैं, ठीक है। तो इसको भी हम लोग चर्चा करेंगे और जो मैं यहाँ पर प्रश्न आपको बताऊंगा, इन प्रश्नों के उत्तर भी मैं आपको बताते चलूँगा, ठीक है। तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है कि आप प्रश्न को भी, आपको प्रश्न भी देखने को मिलेगा और प्रश्न का उत्तर भी मिलेगा, ठीक है। तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप इस क्वेश्चन पेपर को आगे अपने दोस्तों को व्हाट्सएप पर ज़रूर सेंड कर देंगे ये क्लास, ठीक है। शेयर ज़रूर कर देंगे, इस तरह से शेयर बटन बना होगा ताकि वो भी अपना एग्ज़ाम होने से पहले, ठीक है, देख लें कि क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है। और आपके एग्ज़ाम आने से पहले कम से कम मैं आपको छः से सात क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है दोस्तों। प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आप second semester, third semester, fourth semester, fifth semester और सिक्स सेमेस्टर में भी आप हमारे साथ शानदार तरीके से पढ़ सकें। मैं हमेशा आपको क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड कराता रहूँगा, ठीक है। चलें, इसमें आपका पहला प्रश्न पूछा गया है, जॉर्ज ग्रियर्सन के हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ का नाम लिखिए। दोस्तों ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हंड्रेड परसेंट ये प्रश्न आएगा। और ये जो प्रश्न है जॉर्ज ग्रियर्सन का, ये प्रश्न हर साल पूछा जाता है और इस साल भी आपका प्रश्न आएगा, ये बात ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो अभी मैं इसका उत्तर भी बताऊंगा, जॉर्ज ग्रियर्सन के हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ का नाम, ठीक है, अभी मैं आपको बताऊंगा। और इस ग्रंथ को इन्होंने कब लिखा था इसको भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। काफ़ी शानदार तरीके से एक्सप्लेन करके मैं बताऊंगा। तो ये एकदम इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे एकदम तैयार कर लीजिए। 2024, 2025 और 2026 के एग्जाम में एकदम आने वाला है, ठीक है। चले दूसरा प्रश्न आपका इसमें पूछा गया है, आदिकाल के दो रासो ग्रंथों एवं उनके लेखकों के नाम लिखिए। तो देखिए आदिकाल हो गया, इससे आपके एक प्रश्न आता है, ठीक है, तो ये इम्पोर्टेंट है, इसको भी चलिए मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। और तीसरा प्रश्न आपका, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भक्ति काल को कितने भागों में विभाजित किया है, नामोल्लेखित कीजिए। तो ये प्रश्न हर साल नहीं आता है, इसे दो तीन बार आप जरूर पढ़ लेंगे, ठीक है। यदि आप दो तीन बार पढ़े रहेंगे, क्वेश्चन पेपर को हम लोग स्किप नहीं कर सकते, क्योंकि क्वेश्चन पेपर में जो आपके यहाँ पर प्रश्न दिए रहते हैं वो हो सकता है अगले जो आपका 2024 और 2025 और 2026 के एग्जाम है इसमें आपके आ सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, स्किप नहीं करना, दो तीन बार अवश्य पढ़ेंगे। इसका भी उत्तर मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। चलें देखिए आपका पहला प्रश्न पूछा गया था, जॉर्ज ग्रियर्सन के हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ का नाम लिखना है, ठीक है। और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट बात यह होती है दोस्तों, आपको एग्जाम में प्रश्न कैसे, प्रश्न का उत्तर कैसे लिखना है। अगर प्रश्न का उत्तर लिखने नहीं आता है तो भी आपका नंबर काटा जाता है। तो बिल्कुल इसी तरह से आपको उत्तर लिखना है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चले, जॉर्ज ग्रियर्सन के हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ का नाम है the modern vernacular literature of Hindustan, ठीक है। और ये भी ध्यान रखेंगे, केवल आपको 50 शब्दों में लिखना है, ये नहीं कि बैठ जाए पूरा लिखने लग जाए, आधा आधा घंटा कितने बच्चे बैठ कर लिखते रह जाते हैं, तो ये बात ध्यान रखेंगे, केवल 85 शब्दों में लिखना है, ठीक है।
चले, तो इस पुस्तक को उन्होंने 1888 ईस्वी में लिखा था। केवल आप इतना लिख देंगे तो भी आपको तीन नंबर मिल जाएगा, ये बात ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसके आगे भी आप लिख सकते हैं, यह पुस्तक अंग्रेजी में लिखी गई थी। इसमें पहली बार हिंदी साहित्य के काल विभाजन का प्रयास किया गया था। इसमें यानी जो the modern vernacular literature of Hindustan है, इसमें हिंदी साहित्य के काल को दस अध्यायों में बांटा गया था, ठीक है। चले दोस्तों, अगर आप इसका PDF पाना चाहते हैं तो क्या करेंगे, Telegram Group का लिंक दिया गया है, ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो के ठीक नीचे आपको PDF मिलता है, वहां से आप डाउनलोड करके आराम से इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न पूछा गया था, आदिकाल के दो रासो ग्रंथों एवं उनके लेखकों के नाम लिखिए। तो देखिए बिल्कुल इसी तरह से आपको उत्तर लिखना है। आदिकाल के दो प्रमुख रासो ग्रंथ और उनके लेखक इस प्रकार हैं। पहला है पृथ्वीराज रासो, इसके लेखक चंद्रबरदाई हैं। दूसरा है बिसलदेव रासो, इसके लेखक नरपति नाल हैं, ठीक है। चले इसमें तीसरा प्रश्न आपका पूछा गया था, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भक्ति काल को कितने भागों में विभाजित किया है, नामोल्लेखित कीजिए। तो रामचंद्र शुक्ल ने भक्ति काल को, ठीक है, यहाँ पर देखिए उत्तर कैसे लिखना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भक्ति काल को तीन भागों में विभाजित किया है। ये तीन भाग निम्नलिखित हैं, कौन कौन से देखें। इसमें पहला है आपका निर्गुण शाखा, दूसरा है सगुण शाखा और तीसरा है संत काव्य। निर्गुण शाखा में ज्ञानाश्रयी शाखा आता है और प्रे, प्रेमाश्रयी शाखा आता है। सगुण भक्ति शाखा में आपके रामाश्रयी शाखा का सॉरी रामाश्रयी शाखा आता है और कृष्णाश्रयी शाखा है। संत काव्य में आप, आप बाकी आप लोग पढ़ लेंगे, ठीक है। चले आगे बढ़ते हैं। देखिए इसमें अगला प्रश्न आपका पूछा गया है, छायावाद की कवि चतुष्टयी का नाम एवं उनके दो दो कृतियों का नाम लिखिए। तो छायावाद से आपके कम से कम दो प्रश्न आते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, एकदम हंड्रेड परसेंट इसे तैयार करना है, ठीक है। पांचवा है, प्रगतिवाद का समय कब से कब तक माना जाता है, किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, ठीक है। तो प्रगतिवाद का समय बताना है और इसकी दो विशेषताओं को भी बताना है। तो चलिए इन दोनों प्रश्नों के उत्तर को मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, इसमें आपका पांचवा प्रश्न, सॉरी चौथा है, छायावाद की कवि चतुष्टयी का नाम एवं उनकी दो दो कृतियों का नाम लिखना है। तो छायावाद की कवि चतुष्टयी में निम्नलिखित चार प्रमुख कवि शामिल हैं, साथ ही उनकी दो दो प्रमुख कृतियां भी हैं। अच्छा, छायावाद की चतुष्टयी जो कवि हैं उनमें पहले हैं जयशंकर प्रसाद, इनकी दो रचनाएं हैं कामायनी और आंसू, ठीक है। जो अगले कवि हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं, इनकी रचना है सरोज स्मृति, दूसरी है राम की शक्ति पूजा।
इसमें जो अगले आपके कवि हैं, ठीक है, चतु चतुष्टयी कवि, उसमें आपके सुमित्रा नंदन पंत और महादेवी वर्मा आते हैं। सुमित्रा नंदन पंत की दो रचनाएं हैं, पल्लव, गुंजन। महादेवी वर्मा की दो रचनाएं हैं, यामा और निहार। चलें आगे बढ़ते हैं। देखें आप लोग PDF जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, बहुत ही मज़ा आएगा आपको। जब एग्जाम हॉल में बैठेंगे तब आपको मेरी याद जरूर आएगी कि सर पढ़ाए थे, सारे क्वेश्चंस आ गए। देखिएगा आपके एग्जाम आने से पहले मैं आपको बहुत सारे क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है दोस्तों। चलें पांचवा प्रश्न है, प्रगतिवाद का समय कब से कब तक माना जाता है, किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो प्रगतिवाद का समय हिंदी साहित्य में 1936 से 1943 तक माना जाता है। ये 1943 है कि कोई कोई कहीं कहीं पर इसे 1942 देखने को मिलता है, कहीं कहीं पर 1950 भी देखने को मिलता है, ठीक है, ये भी बात ध्यान रखेंगे। तो प्रगतिवाद की दो प्रमुख विशेषताएं कौन-कौन सी हैं, देखें। पहली विशेषता है सामाजिक यथार्थ और वर्ग संघर्ष, ठीक है। प्रगतिवादी साहित्य में समाज के यथार्थ चित्रण पर जोर दिया गया। इसमें विशेष रूप से श्रमिकों, किसानों और निम्न वर्ग के लोगों के जीवन की कठिनाइयों, उनके संघर्षों और शोषण को दिखाया गया है। दूसरी, अ, अच्छा इसमें सॉरी, इसमें एक ही केवल, एक ही केवल यहाँ पर जोड़ी, नहीं नहीं सॉरी, यहाँ पर जोड़ा गया, दूसरा यहाँ पर है, ठीक है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ फिर से। देखिए यहाँ पर दो विशेषताएं बतानी थी प्रगतिवाद की। एक विशेषता तो आपको मैंने बता दिया है, ठीक है, दूसरी विशेषता यहाँ पर आपकी है। देखिए क्रांतिकारी और परिवर्तनकारी दृष्टिकोण। प्रगतिवादी साहित्य में सामाजिक और राजनीतिक परिवर्तन की भावना निहित होती है। इस आंदोलन के साहित्यकारों ने समाज में बदलाव लाने और शोषण के विरुद्ध आवाज़ उठाने का प्रयास किया, ठीक है, ये दो विशेषताएं आपकी हो गई। चले आपका इसमें छठवां प्रश्न पूछा गया है, तुलसीदास की चार प्रामाणिक रचनाओं का नाम उल्लेख कीजिए। इंपॉर्टेंट है, तुलसीदास जी से आपके प्रश्न एग्जाम में आएंगे, हंड्रेड परसेंट इसे तैयार करना है बाबू, ठीक है। सातवां प्रश्न है, मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा प्रणीत तीन ग्रंथों का नाम उल्लेख कीजिए। प्रणीत तीन ग्रंथों का नाम उल्लेख करना है, इसके उत्तर मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका इसमें आठवां प्रश्न है, भारतेंदु युगीन, ठीक है, जो भारतेंदु युग है इसमें काव्य की दो प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख करना है। भारतेंदु, भारतेंदु युग जो है इसमें काव्य की दो विशेषताओं को बताना है। तो चलिए मैं इन तीनों प्रश्नों के उत्तर आपको बता देता हूँ, ठीक है। चले देखिए यहाँ पर आपको पूछा गया था तुलसीदास की चार प्रामाणिक रचनाओं का नाम उल्लेख कीजिए। तो उत्तर आपको इस तरह से लिखना है, तुलसीदास की चार प्रामाणिक रचनाएं निम्नलिखित हैं। पहला है रामचरितमानस, दूसरा है विनय पत्रिका, तीसरा है दोहावली, चौथा है कवितावली, ठीक है। चले इसमें अगला प्रश्न आपका पूछा गया है, मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा प्रणीत तीन ग्रंथों का नामोल्लेख कीजिए। तो उत्तर का कैसे लिखना है, देखिए इस तरह से, मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा प्रणीत तीन प्रमुख ग्रंथ हैं। पहला है पद्मावत, दूसरा है अखरावट और तीसरा है कन्हावत। ठीक है, चले इसमें अगला प्रश्न आपका पूछा गया है, भारतेंदु युगीन काव्य की दो प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो भारतेंदु युगीन काव्य की दो प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहला है देश प्रेम और सामाजिक चेतना। ठीक है, इसके अंतर्गत भारतेंदु युग में काव्य में देश प्रेम, समाज सुधार और राष्ट्र जागरण की भावना प्रबल रूप से दिखाई देती है। कवियों कवियों ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ जागरूकता फैलाने और भारतीय संस्कृति की रक्षा के लिए साहित्य का प्रयोग किया। ठीक है, चलिए अगली विशेषता है भाषा का सरल एवं प्रांजल रूप। इस युग में, यानी जो आपका इसमें भारतेंदु युग है, ठीक है, भारतेंदु युग की काव्य रचनाओं में सरल, सहज और जनसाधारण की भाषा का प्रयोग किया गया। संस्कृतनिष्ठ और क्लिष्ट भाषा की जगह बोलचाल की भाषा को प्राथमिकता दी गई, जिससे काव्य आम जनता तक पहुंच सके। ठीक है, चलें दोस्तों, इसमें अगला आपके दस प्रश्न पूछे गए हैं, दसों आपको करने हैं, पचास पचास शब्दों में आपको उत्तर देना था, तीन तीन नंबर आपको मिलेगा, ये भी ध्यान रखेंगे। ठीक है, चले इसमें दसवां प्रश्न, सॉरी नवा है, कामायनी में मनु, श्रद्धा तथा ईड़ा किसके प्रतीक हैं? ठीक है, इसका उत्तर मैं आपको बता देता हूँ, यह हमेशा नहीं पूछा जाता है, दो तीन बार केवल इसे पढ़ लीजिएगा। ठीक है, चले अगला है, कवि धूमिल का पूरा नाम बताइए तथा यह भी बताइए कि धूमिल को किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। चले इसका भी उत्तर मैं आपको बता देता हूँ, ये भी प्रश्न आपका हमेशा नहीं पूछा जाता है दोस्तों। ठीक है, लेकिन जो कवि धूमिल हैं इनसे आपके एक प्रश्न आता है एग्जाम में, ये भी बात ध्यान रखेंगे। चले देखिए आपका पूछा गया है, कामायनी में मनु, श्रद्धा तथा ईड़ा किसके प्रतीक हैं? तो इस तरह से आपको उत्तर लिखना है, केवल पचासी शब्दों में लिखना है। कैसे लिखना है मैं वो भी आपको बताऊंगा। अगर ये प्रश्न लघु उत्तरी में पूछ लेता है तो कैसे लिखना है इसको भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, देखें आपको अति लघु में लिखना है पचास शब्दों में, तो आपको इस तरह से लिखना है, जयशंकर प्रसाद की काव्य रचना कामायनी में मनु, श्रद्धा और ईड़ा तीन प्रमुख पात्र हैं जो प्रतीकात्मक रूप से विभिन्न दार्शनिक और मानसिक अवस्थाओं का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसमें जो मनु है, यह मनु जो है मनु मानवता के प्रतीक हैं। ठीक है, आप श्रद्धा को लिख सकते हैं इस तरह से कि जो श्रद्धा है, श्रद्धा प्रेम, आस्था और भावनाओं की प्रतीक है। जो ईड़ा है, ईड़ा तर्क, ज्ञान और कर्म की प्रतीक है। केवल इतना लिख देंगे आपको तीन नंबर मिल जाएगा। अब आपको यही अगर लघु उत्तरी में पूछेगा तो आपको पूरा लिखना पड़ेगा बाबू, ठीक है, इसको पूरा लिखना पड़ेगा, इसको भी। जो मनु है मानवता के प्रतीक हैं, वे बुद्धि और तर्क के प्रतीक भी माने जाते हैं, जो जीवन के संघर्षों और विषमताओं का सामना करते हैं। मनु का चरित्र मानव जीवन की विभिन्न अवस्थाओं और अनुभूतियों का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। चले, इसमें जो श्रद्धा है, श्रद्धा प्रेम, आस्था और भावनाओं की प्रतीक है, वे मनु की पत्नी के रूप में आती हैं, ठीक है, और उनके जीवन में प्रेम और संवेदनशीलता लाती हैं। श्रद्धा जीवन में आस्था और प्रेम का महत्व दिखाती हैं और भावनात्मक संतुलन को बनाए रखने के लिए, बनाए रखने की आवश्यकता को दर्शाती हैं, ठीक है। जो ईड़ा है, ईड़ा तर्क, ज्ञान और कर्म की प्रतीक हैं, वे विवेक और बुद्धि की आवश्यकता को उजागर करती हैं और जीवन में कर्म और ज्ञान के महत्व को दर्शाती हैं। ईड़ा का चरित्र मानवीय चेतना के विकास की ओर संकेत करता है, ठीक है। चलें, इसमें आपका दसवां प्रश्न पूछा गया था, कवि धूमिल का पूरा नाम बताइए तथा यह भी बताइए कि धूमिल को किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। तो कवि धूमिल का पूरा नाम क्या है? सुदामा पांडे, ठीक है। धूमिल को उनकी रचना संसद से सड़क तक पर मरणोपरांत उन्नीस सौ उन्यासी में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इस तरह से अगर आप प्रश्न का उत्तर लिखते हैं तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है तीन में से तीन प्रश्न ऐसे खटाक से मिलेगा। नहीं तो अगर आप उल्टा सीधा लिखते हैं तो आपको एक नंबर, दो नंबर इस तरह से मिलता है, ठीक है। अगर इस तरह से आप क्वेश्चन का उत्तर लिखेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपको तीन नंबर मिलेगा, ठीक है। और जो ये भी ध्यान रखेंगे, अगर आपका जो लघु उत्तरी प्रश्न और दीर्घ उत्तरी प्रश्न होता है, दीर्घ उत्तरी प्रश्न यदि आपका पंद्रह नंबर के मिल रहेगा तो पंद्रह नंबर आपको पूरा कभी ज़िंदगी में नहीं मिलेगा, ये भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। आपको तेरह नंबर मिलेगा, बारह नंबर मिलेगा, ग्यारह नंबर मिलेगा, चौदह नंबर बहुत कम लोगों को मिलता है, ये भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। चले आपका, लेकिन जो अति लघु है इसमें आपको पूरा नंबर मिलता है, लेकिन लिखने का तरीका होना चाहिए, ठीक है। खंड ब में आपके किस तरह से प्रश्न पूछेंगे, लघु उत्तरी प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। चले, और जो निर्देश हैं इसे ध्यान से पढ़ लेंगे। इस खंड में कुल सात प्रश्न हैं, प्रश्न संख्या दो एवं तीन अनिवार्य हैं, ठीक है। इसमें सात प्रश्न दिए गए हैं, जिसमें से प्रश्न संख्या दो और प्रश्न संख्या तीन अनिवार्य है करना, ठीक है, जो व्याख्यात्मक है, यानी संदर्भ प्रसंग सहित उसकी व्याख्या करना है।
शेष सभी प्रश्न समीक्षात्मक हैं, जिनमें से किन्हीं दो प्रश्नों को हल करना है, ठीक है। सात प्रश्न है, दो एकदम अनिवार्य है करने, बचा पाँच, इन पाँच में से केवल दो करना है, यानी सात में से चार प्रश्न करना है, ठीक है। तो दो प्रश्नों को हल करना है। इस तरह इस खंड के कुल चार प्रश्नों का उत्तर देना है। प्रत्येक के लिए छः अंक निर्धारित है। लघु उत्तरी में आपको छः छः नंबर मिलेगा, ठीक है। चलें, छः नंबर पूरा नहीं मिलता है, ये भी ध्यान रखेंगे। देखें, अधोलिखित काव्यांशों की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या करना है। जैसे आप हाई स्कूल इंटर में हिंदी में लिखते थे, उसी तरह से आपको ग्रेजुएशन में भी लिखना है, ठीक है। चलें, यहाँ पर आपका ये आपका पैराग्राफ दिया गया है, ठीक है। इसे आपका संदर्भ सहित व्याख्या करना है कि यह किस पाठ से लिया गया है, इसके कवि कौन है, ठीक है। चले, इसका भी उत्तर मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। चले, इसमें आपको प्रश्न इस तरह से पूछा जाएगा। दूसरा और तीसरा प्रश्न करना अनिवार्य है, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इस प्रश्न को करना अनिवार्य है, इसका संदर्भ सहित प्रसंग सहित व्याख्या करना है, लेकिन जरूरी नहीं है यही करना है। यहाँ पर अथवा करके आपको एक प्रश्न और देगा, ठीक है। यहाँ एक पैराग्राफ और देगा आपको करने के लिए, चाहे आप ऊपर वाला करिए चाहे आप नीचे वाला करिए, ठीक है। इन दोनों में से कोई एक कर लेंगे। चलिए मैं इसका उत्तर आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये क्लास बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। सभी पढ़ाऊँगा तो मैं मैं बता देता हूँ कैसे करना आपको। ये जो पहला पैराग्राफ है आपका, ये एकदम हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। इसे तैयार कर लीजिएगा, ये हमेशा पूछा जाता है, ठीक है। गोरी सोवे सेज पर, मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रैन भई चहु देश, ठीक है। चलिए इसका मैं उत्तर आपको बता देता हूँ, अभी बहुत ही मज़ा आएगा पढ़ने में। दोस्तों इसमें प्रश्न का उत्तर लिखना कैसे है, संदर्भ सहित प्रसंग सहित आपको व्याख्या करना है, ठीक है। तो व्याख्या आप दो तरीके से कर सकते हैं, चाहे आप पूरा लिख करके डायरेक्ट व्याख्या लिख सकते हैं, चाहे आप इस तरह से लिख सकते हैं, कॉपी भरने में आसानी होती है, ठीक है। पहली पंक्ति है, गोरी सोवे सेज पर, मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रैन भई चौदेश। अब इसकी व्याख्या करनी है, यहाँ पर व्याख्या डाल के आप लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ व्याख्या डालकर आप लिख सकते हैं। चले, इसमें कवि ने प्रेमिका यानी गोरी के सुंदरता और उसके सोने के दृश्य का वर्णन किया है, ठीक है। वह अपने चेहरे पर केस बिखराए हुए है और कवि ने खुद के घर लौटने का संदेश दे रहा है, ठीक है। रैन भाई चौदेश, इसका अर्थ है कि रात सभी जगह फैल चुकी है, जिससे कवि को घर लौटने की आवश्यकता महसूस हो रही है, ठीक है। चले, इस तरह से आप प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। चाहे आपको आइडिया है लिखने के लिए तो आप अपने तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक है।
इसमें दूसरी पंक्ति आपकी थी दोस्तों, चकवा चकवी दो जने इन मत मारो कोय, इह मारे करतार के रैन बिछोई होए। यानी दोस्तों यहाँ पर व्याख्या डाल के आप लिखेंगे कि चकवा और चकवी यानी पारंपरिक भारतीय पक्षी जो प्रेमी युगल का प्रतीक है, ठीक है, उनका उल्लेख इस बात की ओर इशारा करता है कि प्रेम और मिलन की रात है। कवि यहाँ प्रेमी युगल के सुखद समय की ओर इशारा कर रहा है और किसी भी अवरोध की अपील कर रहा है। यानी यह मारे कतार का, यानी इसका मतलब है कि यह ईश्वर, यह सब ईश्वर की कृपा से हो रहा है और रात को प्रेमी प्रेमिका के बीच बीतने की बात की जा रही है, ठीक है। चले, चाहे तो आप अपने तरीके से भी लिख सकते हैं, कोई दबाव नहीं है। आप, मैं जिस तरह से बोल रहा हूँ उस तरह से लिखेंगे तो भी आपको पूरा नंबर मिलेगा, ठीक है। चले देखिए, तीसरा, दूसरा और तीसरा प्रश्न करना अनिवार्य था, इसका भी संदर्भ सहित प्रसंग सहित व्याख्या करना है, तो चाहे आप इसे तैयार कर लेंगे, ठीक है, अथवा करके आपको दिया रहेगा, चाहे आप ऊपर वाला करिए चाहे नीचे वाला, ठीक है। चले अब यहाँ से आपके प्रश्न स्टार्ट हो जाएंगे दोस्तों। पांच प्रश्न इसमें बचे हैं, पांच में से केवल दो ही प्रश्न करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपके प्रश्न दिया है कि श्रद्धा सर्ग के आधार पर प्रसाद की काव्य भाषा का मूल्यांकन कीजिए। तो ये प्रश्न हमेशा नहीं पूछा जाता, आप इसे स्किप कर देंगे। इस प्रश्न का उत्तर आप पढ़ लेंगे कम से कम दो तीन बार, ठीक है, कम से कम तीन बार जरूर पढ़ लेंगे ताकि आपके एग्जाम में आए तो आप आसानी से लिख सकें, ठीक है। प्रयोगवादी काव्य की प्रमुख प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए, ये हंड्रेड परसेंट एकदम तैयार कर लेना है, ठीक है। चलें आगे बढ़ते हैं, एकदम वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न। विद्यापति भक्ति कवि हैं या श्रृंगार विवेचना कीजिए। जो विद्यापति हैं इनसे गारंटी है एकदम हंड्रेड परसेंट प्रश्न आएगा, एकदम तैयार कर लेना है विद्यापति जी के, ठीक है। चलें, विद्यापति जी के जो इनकी भक्ति कवि है, जो इनकी रचनाएं हैं और जो इनकी जीवन परिचय है, इन सभी को तैयार करना है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और अगला है, कबीर भक्त तो थे ही, समाज सुधारक भी थे, सोदाहरण विवेचना कीजिए। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट इसे भी तैयार करना है, ठीक है। चलें अगला प्रश्न है आपका, बिहारी ने गागर में सागर भर दिया है, सिद्ध कीजिए, ठीक है। तो इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको गूगल पर भी, गूगल पर तो नहीं मिलेगा, ये गारंटी है। गूगल पर आपको स्पष्ट रूप से नहीं मिलता है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो मैं रिकमेंड करूंगा आपके पास बुक होगा, पीडीएफ बुक होगा, गाइड होगा, आपके पास सीरीज होगी, ठीक है। सीरीज में आपके पास यूपीएस हो सकता है, राजेंद्रा हो सकता है, तो आप कोई भी पढ़ सकते हैं। अगर नहीं मिल रहा है तो आप वीडियो पे आइए, उस वीडियो पर आप कमेंट करिए कि सर, आप कमेंट कैसे करना है, इस प्रश्न को डायरेक्ट लिख देना है, ठीक है, कि बिहारी ने सागर में गागर भर दिया है, सिद्ध कीजिए। सर जी इस प्रश्न का उत्तर बता दीजिए, हमें नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो आपको तुरंत उसका उत्तर बता दिया जाएगा, ये बात ध्यान रखेंगे, ठीक है, क्योंकि क्लास बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा बाबू।
चले, खंड स आपका पूछा गया है दीर्घ उत्तरी प्रश्न, इसमें निर्देश कैसे दिए जाते हैं देखें। इस खंड में कुल चार प्रश्न हैं, जिनमें से केवल दो प्रश्नों का उत्तर देना है, ठीक है। प्रत्येक का उत्तर लगभग 450 शब्दों में होना चाहिए। प्रत्येक उत्तर के लिए साढ़े दस अंक निर्धारित हैं, ठीक है, यानी आपको 21 नंबर मिलेगा दो प्रश्न करेंगे तो, ठीक है। साढ़े चार सौ शब्दों में लिखना है, ये बात भूलना नहीं है, ठीक है। चलें, इसमें आपका पहला प्रश्न है, आदिकाल के नामकरण की समस्या पर विचार कीजिए, क्या इसे वीरगाथा काल कहना उचित है? तो ये प्रश्न हमेशा नहीं पूछा जाता है, ठीक है। कम से कम तीन चार बार पढ़ेंगे, चार बार कम से कम पढ़ लेंगे, क्योंकि 2024 का पेपर है तो 2025 में भी आ सकता है आपका, ठीक है, 2026 में भी। चलिए, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, छायावाद से आप क्या समझते हैं, इसकी प्रमुख प्रवृत्तियों पर प्रकाश डालिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तुलसी का काव्य समन्वय की विराट चेष्टा है, सोदाहरण समीक्षा कीजिए, ये इसे स्किप कर दीजिए, दो तीन बार पढ़ लेंगे, हमेशा नहीं आता है। चलें, अगला है very very most important, Sumitra Nandan Pant के प्रकृति चित्रण की सोदाहरण समीक्षा कीजिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट इसे तैयार करना है बाबू, ठीक है। तो ये रहे आपके क्वेश्चन पेपर, और क्वेश्चन पेपर के साथ मैं आपको उत्तर भी बता दिया हूँ, तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है, ठीक है। तो प्लीज़ चैनल पर पहली बार आए हैं या तो पुराने हैं, सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएंगे दोस्तों, ताकि आप अगले सेमेस्टर में भी हमारे साथ जुड़े रहें, क्योंकि आप हमारे साथ तीन साल पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो जुड़ने का प्रयास ज़रूर करेंगे दोस्तों, और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस क्लास को आगे ज़रूर सेंड करेंगे, ठीक है। जल्द ही आपके नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं क्वेश्चन पेपर को लेकर के, आप लोग कमेंट करिएगा, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।